बाजू चील ने दो अंडे दिए हुए थे। बाजू चील के पति की मौत के बाद बस बाजू चील को अपने अंडों का ही सहारा था। वे बेसब्री से अपने अंडों में से अपने बच्चे बाहर आने का इंतज़ार कर रही थी।
मेरे बच्चों, बस जल्दी से अंडे से बाहर आ जाओ ताकि मेरी ये उदासी और अकेलापन दूर हो जाए।
बाजू चील दिन रात बस अपने अंडों के पास ही बैठी रहती थी और अपने बच्चों के बाहर आने का इंतज़ार करती रहती थी। बस अब इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो जाती हैं। अगले दिन बाजू चील के एक अंडे में से एक नन्हा सा चील निकल जाता है।
अरे वाह, मेरा बच्चा कितना ज़्यादा प्यारा है। परंतु बेटा, तुमने मुझे बहुत इंतज़ार करवाया और देखो तो तुम्हारा भाई तो अभी तक अंडे में से बाहर ही नहीं निकला।
चील अपने बच्चे को भोजन खिलाती है और अपने दूसरे अंडे में से दूसरे बच्चे के बाहर आने का इंतज़ार करती है। अगले दिन दूसरा अंडा भी फूटता है और उस अंडे में से बहुत ही प्यारा सा चील निकलता है, परंतु वे बच्चा तो अपनी आंखें ही नहीं खोल रहा था।
मेरे बच्चे उठ जाओ, अब अपनी आंखें तो खोलो तुम, देखो तो अब तुम अंडे से बाहर आ चुके हो।
बाजू चील अपने बच्चे को बहुत आवाज़ें देती है, परंतु वे तो अपनी आंखें खोल ही नहीं पाता। अब तो बाजू चील समझ आती है कि इसका दूसरा बच्चा कभी देख ही नहीं सकता।
कितना इंतजार किया मैंने इस बच्चे का और मिला क्या मुझे ये अंधा बच्चा। मामा, मुझे भूख लगी है, मुझे भोजन खाना है। चुप करो, तुम अंधे हो और पूरी जिंदगी में तुम्हें घर बिठाकर भोजन नहीं खिला सकती। मैंने तो सोचा था कि मेरे दोनों बच्चे मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेंगे, परंतु तुम तो मेरे लिए किसी काम के नहीं। मम्मा, ये आप क्या कह रही हो? मैं अंधा हूँ तो इसमें मेरी क्या गलती है? मेरा तो बस एक ही बेटा है जो मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा और एक अंधे चील को पालकर मैं अपने लिए और मुश्किल नहीं बढ़ा सकती। मैं तुम्हें यहाँ से ले जाकर दूर छोड़ाऊंगी ताकि तुम मेरे पास कभी वापस ना आ सको।
फिर बाजू चील अपने बच्चे को उठाकर नदी के पास ले जाती है।
नन्हे चील, तुम अंधे हो और कमजोर चील मुझे नहीं चाहिए। भूख के कारण तुम यहाँ बैठे बैठे खुद ही मर जाओगे।
इतना कहकर वे स्वार्थी बाजू चील अपने मासूम बच्चे को छोड़कर वहां से चली जाती है। नन्हा चील तो काफ़ी आवाज़ें देता है, परंतु बाजू चील तो लौटकर वापस नहीं आती। कुछ देर बाद नदी के पास कालू कौवा और मीनू चिड़िया आते हैं। वे नन्हा चील अभी भी बाजू चील को आवाज़ें दे रहा था।
मम्मा मम्मा, मुझे ले जाओ अपने साथ, मुझे यहाँ पर बहुत डर लग रहा है। अरे कालू कौवे, ये तो चील का बच्चा है, इसकी माँ कहाँ चली गई इसे छोड़कर? मीनू चिड़िया, हमारे जंगल के पास तो बस एक ही चील रहती है और वो है बाजू चील। शायद ये बच्चा उसी चील का होगा।
अरे बेटा क्या बात है, तुम यहाँ पर इतने ज्यादा परेशान क्यों बैठे हो? तुम्हारी मम्मा कहाँ है? मेरी मम्मा ने मुझे अंधा होने के कारण यहाँ मरने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा कमजोर हूँ और मेरी मम्मा को कमजोर बच्चे पालना बिल्कुल भी पसंद नहीं। हाय रे, बाजू चील कितनी ज्यादा स्वार्थी है, भला इतने छोटे बच्चे को भी कोई अकेला छोड़कर जाता है। हाँ, मुझे तो इस बच्चे पर बहुत ज्यादा तरस आ रहा है। बाजू चील ने इसके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। हाँ, ये बच्चा तो मुझे बहुत ज्यादा भूखा भी लग रहा है, कहीं ये भूख के कारण मर ना जाए। चलो मीनू चिड़िया, इस बच्चे को अपने साथ ही ले जाते हैं हम। पर कालू कौवे, हमारे जंगल के पक्षी तो इस नन्हे चील को हमारे जंगल में कभी भी रहने नहीं देंगे, क्योंकि ये बड़ा होकर हमें नुकसान भी पहुंचा सकता है। चलो मीनू चिड़िया, सबको देख लेंगे। अगर इस बच्चे को यहाँ पर हमने मरता छोड़ दिया तो हमें बहुत पाप लगेगा। तुम ठीक कह रहे हो, हमें इस नन्हे चील की मदद जरूर करनी चाहिए।
फिर मीनू चिड़िया उस बच्चे को अपने साथ अपने जंगल ले जाती है। मीनू चिड़िया उस बच्चे को अपने घर पर लाकर उसे कुछ भोजन खिलाती है। बस तभी वहां पर जंगल के कुछ पक्षी आ जाते हैं।
ये क्या मीनू चिड़िया, तुम अपने घर में ये चील के बच्चे को क्यों ले आई हो? ये तो हमारे लिए खतरा हो सकता है। तोते, ये बच्चा देख नहीं सकता। बाजू चील ने इसे मरने के लिए नदी के पास छोड़ दिया था, पर कालू कौवे और मुझे इस पर बहुत ज्यादा दया आई, इसीलिए हम इसे अपने साथ अपने जंगल ले आए। मीनू चिड़िया, तुम और कालू कौवा तो पागल हो गए हो। ये चील का बच्चा तो बड़ा होकर हमें बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा और हमारे जंगल में सब पक्षियों का शिकार करने लगेगा। तुम्हें तो पता ही है, ये चीलें कभी भी हमारी हो ही नहीं सकती, ये हमेशा हमें नुकसान ही पहुंचाती हैं। हाँ मीनू चिड़िया, ऊपर से ये बच्चा किसी और चील का नहीं बल्कि बाजू चील का है, और तुम्हें तो पता है कि बाजू चील आज तक हमारे जंगल के कितने मासूम पक्षियों को मारकर खा चुकी है।
तभी वहां पर कालू कौवा आ जाता है।
पक्षियों, मिट्ठू महाराज से इजाजत लेकर आ गया हूँ मैं, और मिट्ठू महाराज यही चाहते हैं कि हम पक्षी इस अन्य चील के साथ दोस्त बनकर रहें, ताकि ये कभी भी हमें नुकसान न पहुँचाए। मैंने सोच लिया है पक्षियों, मैं इस नन्हे चील का इलाज करवाऊंगी ताकि ये भी हमारी तरह देख सके।
फिर सारे पक्षी इस बात पर राजी हो जाते हैं और नन्हे चील का काफी ज्यादा ख्याल रखते हैं। वहीं दूसरी तरफ बाजू चील अपने बच्चे को लाड प्यार से पालती है और इसकी सारी बातें मानती है।
मम्मा, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे अभी के अभी भोजन लाकर दो। बेटा, मैं तो बहुत ज्यादा थक गई हूँ, मैं कुछ देर बाद ले आऊंगी भोजन। नहीं नहीं, मुझे अभी भोजन चाहिए, मुझे अभी भोजन लाकर दो।
बाजू चील का बेटा काफी ज्यादा गुस्से वाला था और वे तो बाजू चील की एक बात नहीं सुनता था। वहीं दूसरी तरफ सब पक्षियों ने नन्हे चील के इलाज के लिए मीनू चिड़िया के पास पैसे जमा करवा दिए थे और अगले दिन ही मीनू चिड़िया नन्हे चील का इलाज करवाने उल्लू वैजी के पास आ जाती है।
उल्लू वैद्य जी, इलाज के बाद ये नन्हा चील देख तो सकेगा ना? मीनू चिड़िया, इसकी आंखें बिल्कुल ठीक हैं, बस इसकी खाल इसके शरीर से जुड़ी हुई है, जिस कारण इसकी आंखें नहीं खुल रही। मैं इसका ऑपरेशन कर दूंगा और ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
कुछ देर के बाद नन्हे चील के आंखों का ऑपरेशन हो जाता है और अब तो वे सब कुछ देखने लगता है।
अरे अरे, मैं तो सब देख सकता हूँ। अरे वाह, कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है देखकर। मीनू आंटी, मीनू आंटी, मैं देख सकता हूँ, मैं सब कुछ देख सकता हूँ अब। अरे वाह, देखो तो कालू कौवे कितना ज्यादा खुश हो रहा है। हाँ भाई, मुझे भी बहुत ज्यादा खुशी है कि हम पक्षी इस नन्हे चील के कुछ तो काम आए। पक्षियों, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सबने मेरी आंखें ठीक करवा दी, वरना मेरी मम्मा ने तो मुझ पर बिल्कुल भी दया नहीं की और मुझे मरने के लिए छोड़ दिया था।
फिर अब कुछ साल गुजर जाते हैं, वे चील अब बड़ा हो जाता है। वे बड़ा होकर अब जंगल की हिफाजत करता था और मिट्ठू महाराज का खास सैनिक था। वहीं दूसरी तरफ बाजू चील अपने बेटे की सेवा कर करके अब बूढ़ी हो चुकी थी।
मेरे बेटे, अब तो मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ और मुझसे भोजन नहीं ढूंढा जाता। अब तो मेरी नजर भी कमजोर हो चुकी है, भोजन दिखाई नहीं देता मुझे, इसीलिए अब भोजन तुम ढूंढ लिया करो। अरे मम्मा, ये आप क्या कह रही हो? आपको दिखाई कम देता है, इसका मतलब अब आप मेरे किसी काम की नहीं। मुझे सब याद है मम्मा कि मेरा भाई देख नहीं सकता था, इसी वजह से आप उसे कहीं छोड़ आई थी। वे आपके किसी काम का नहीं था ना, जब तो आपने उसे अपने पास नहीं रखा, इसीलिए अब आप भी मेरे किसी काम की नहीं। चलो चली जाओ यहाँ से। बेटा, मैंने तो तुम्हें इसीलिए बड़ा किया था ताकि तुम बड़े होकर मेरी सेवा करो, और अब तो तुम मुझे यहाँ से निकाल रहे हो। मैं कोई सेवा नहीं करूँगा, और जो चीज मेरे काम की नहीं होती मैं उसे अपने पास नहीं रखता।
फिर वे चील बाजू चील को अपने घर से बाहर निकाल देता है। बाजू चील को अब अपनी गलती का एहसास हो जाता है। वे तो अपनी गलती पर काफ़ी ज़्यादा पछता रही थी। काफ़ी दिन गुजर जाते हैं। बाजू चील तो अब भूख के कारण काफ़ी ज़्यादा निढाल हो चुकी थी। तभी वहाँ से मीनू चिड़िया और वे चील गुजर रहे थे और वे बाजू चील की ये हालत देखकर फौरन से बाजू चील के पास आते हैं।
मीनू आंटी, आप मुझे इस चील के पास क्यों ले आई? कौन है ये चील? नन्हे चील, गौर से देखो, यही तुम्हारी मम्मा है बाजू चील। ये मैं क्या देख रही हूँ? मेरा बेटा जिंदा है, मेरा बेटा जिंदा है। हाँ बाजू चील, तुमने तो इसे मरने के लिए छोड़ दिया था, परंतु हम जंगल के पक्षियों ने इसका इलाज करवाया और अब ये देख सकता है। हाँ, आपसे अच्छे तो ये पक्षी हैं जिन्होंने मेरी इतनी मदद की, और हाँ, मैं आपको कभी माफ नहीं करूँगा। मेरे बेटे रुक जाओ, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो।
मैंने तुम्हें अंधा होने की वजह से अकेला छोड़ दिया था और तुम्हारे बड़े भाई को मैंने पाला ताकि वे मेरे बुढ़ापे का सहारा बने, और आज उसी ने मुझे अपने घर से निकाल दिया, क्योंकि अब मैं भी उसके किसी काम की नहीं, इसीलिए उसने मुझे अपने घर से भी निकाल दिया। नन्हे चील, माफ कर दो अपनी मम्मा को, देखो तो इसे अपने किए पर कितना ज्यादा पछतावा है।
मीनू चिड़िया के कहने पर वे चील अपनी माँ को माफ़ कर देता है और फिर वे चील बाजू चील को अपने साथ अपने घर पर ले जाता है। वो मीनू चिड़िया का परिवार बहुत गरीब था, जिनके पास खाने के लिए भोजन भी बहुत मुश्किलों से आता था। मीनू चिड़िया को पढ़ने लिखने का बहुत शौक था, परंतु गरीब होने के कारण मीनू चिड़िया के पास इतने पैसे नहीं थे कि मीनू चिड़िया दूसरे जंगल जाकर अच्छे से पढ़ लिख सके। मीनू चिड़िया के बूढ़े माता पिता को मीनू चिड़िया की हर समय चिंता रहती थी।
इस गरीबी की तो जिंदगी ने हमें कितनी जल्दी बूढ़ा कर दिया। अभी तो हमारी बेटी की शादी भी नहीं हुई। अब तो बस मैं यही चाहती हूँ कि मेरी बेटी की शादी किसी अमीर चिड़े से हो जाए, ताकि मेरी बेटी हमारी तरह गरीबी की जिंदगी न गुजारे। हाँ हाँ, तुम ठीक कहती हो भगवान, मीनू चिड़िया के लिए किसी अमीर चिड़े का रिश्ता ही ढूंढना चाहिए।
अगले दिन मीनू चिड़िया की माँ बहुत ज़्यादा खुश होती है। मीनू चिड़िया कहती है,
अरे माँ, इतनी ज्यादा खुश क्यों लग रही हो आज तुम? क्या कोई खास बात है? अरे हाँ हाँ बेटी, आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ क्योंकि आज तुम्हें देखने के लिए एक बहुत अमीर घर से कुछ पक्षी आने वाले हैं। माँ, ये आप हर समय मुझे अमीर चिड़े से शादी करने के लिए क्यों कहती हो? जो अमीर होते हैं उनमें पैसों का बहुत घमंड होता है, इसीलिए मुझे अमीर चिड़े बिल्कुल नहीं पसंद। बस बस मीनू चिड़िया, अब तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, तुम्हारे रिश्ते वाले बस आते ही होंगे।
बस फिर थोड़ी देर के बाद सोनू चिड़ा अपने दोस्त तोते के साथ मीनू चिड़िया को देखने के लिए आता है। सोनू चिड़ा था तो काफ़ी अच्छा, परंतु अमीर होने के कारण सोनू चिड़ा काफ़ी घमंडी था।
मीनू चिड़िया, तुम इस छोटे से घोंसले में रहती हो। पता है मेरा तो एक शानदार सा घर है, मैं तो कभी ना रहूं भाई इस छोटे से घोंसले में। बेटा सोनू चिड़े, मीनू चिड़िया भी तो शादी के बाद तुम्हारे साथ ही रहेगी, इससे क्या फर्क पड़ता है कि हम घर में रहें या फिर घोंसलों में। देखें आंटी, मीनू चिड़िया ने ज्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं की और ऊपर से आप सब इतने गरीब भी हो। अब भला मैं इतना पढ़ा लिखा अमीर चिड़ा आपकी मीनू चिड़िया से शादी क्यों करूं? सोनू चिड़े, अगर तुम कहते हो तो मैं अपनी पढ़ाई दोबारा से शुरू कर लेती हूँ। बस मीनू चिड़िया, मैं तुम जैसी गरीब चिड़िया से कभी शादी नहीं करूँगा, क्योंकि तुम तो मेरी बराबरी की ही नहीं हो। तोते, ये तुम कैसे कैसे गरीब पक्षियों के पास ले आते हो मुझे? तुम्हें पता है ना मुझे गरीब पक्षियों से कितनी नफरत है। मुझे भी तुम जैसे घमंडी चिड़े से कभी शादी नहीं करनी, क्योंकि तुम जैसे घमंडी चिड़े सिर्फ पैसों से मतलब रखते हैं। चले जाओ यहाँ से तुम।
फिर सोनू चिड़ा वहां से चला जाता है। मीनू चिड़िया को सोनू चिड़े की सारी बातें बहुत ही बुरी लगती हैं।
माँ, मैं आपको कहती थी ना कि अमीर पक्षी हम गरीब पक्षियों को कुछ नहीं समझते, परंतु अब मैं खुद अमीर होकर दिखाऊंगी। मैं एक डॉक्टर बनूंगी और देखना जंगल में मैं अपना एक हॉस्पिटल भी खोलूंगी। बेटी, उस सोनू चिड़े ने अच्छा नहीं किया हमारे साथ। अगर रिश्ते से मना ही करना था तो साफ साफ मना कर देता, हमें गरीबी का ताना क्यों देकर गया वो। माँ, अब देखना ये मीनू चिड़िया अमीर बनकर दिखाएगी, फिर देखना सब पक्षी हमारी बहुत इज्जत करेंगे।
बस फिर क्या था, मीनू चिड़िया दिन में उल्लू सेठ के खेत में काम करती और रात को दिल लगाकर पढ़ाई करती थी। अगले दिन उल्लू सेठ मीनू चिड़िया से कहते हैं,
अरे मीनू चिड़िया, डॉक्टर बनने में बहुत पैसे लगते हैं और पढ़ना भी बहुत पड़ता है, लेकिन तुम तो ठहरी गरीब चिड़िया, आखिर इतना कुछ कैसे करोगी तुम? उल्लू सेठ, अगर इरादा मजबूत हो तो हम कुछ भी कर सकते हैं। देखना मैं एक दिन डॉक्टर बनकर दिखाऊंगी।
मीनू चिड़िया कठिन मेहनत करती है और मन लगाकर पढ़ाई करती है, क्योंकि मीनू चिड़िया ये जान चुकी थी कि मेहनत से कुछ भी हासिल किया जा सकता है। यही बात किसी तरह सोनू चिड़े को पता चल जाती है कि मीनू चिड़िया ने दोबारा से अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है और वे तो ये सब कुछ सुनकर बहुत ज़्यादा ही जलता है।
इस जंगल का माना हुआ डॉक्टर हूँ मैं। मीनू चिड़िया चाहती है कि वे पढ़ लिख कर मेरे बराबर आ सके, लेकिन ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि वे गरीब चिड़िया कभी भी आगे नहीं बढ़ सकती। डॉक्टर बनने में तो कितने पैसे लगते हैं, वे गरीब चिड़िया तो अपने सपने में भी कभी डॉक्टर नहीं बन सकती।
अगले दिन सोनू चिड़ा मीनू चिड़िया के पास आता है और मीनू चिड़िया का मजाक उड़ाने लगता है।
मीनू चिड़िया, अगर तुम जैसी गरीब चिड़िया अब डॉक्टर बनने लगी तो फिर हम पक्षियों का क्या होगा? हा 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 हा। सोनू चिड़े, तुम चलते हो, परंतु देखना एक दिन तुम पछताओगे अपनी इन सारी बातों पर। अरे भाई, मैं बहुत अमीर हूँ, पछता तो तुम्हारे माँ बाप रहे होंगे, क्योंकि उनकी बेटी सिर्फ और सिर्फ इतने पैसे खर्च कर रही है और बनना वनना कुछ नहीं है इसने।
सोनू चिड़े की बात सुनकर मीनू चिड़िया उदास होकर वहां से चली जाती है।
अरे बेटी, क्या हुआ, इतनी उदास क्यों बैठी हो यहाँ पर तुम? माँ, अब से मैं पढ़ाई कभी नहीं करूँगी, अब मैं सिर्फ और सिर्फ घर का खर्च चलाऊंगी। सोनू चिड़ा एकदम ठीक कहता है कि मैंने हमेशा आप दोनों को परेशान किया है, ना मेरी शादी हो रही है और ना ही मैं कुछ कर पा रही हूँ आप दोनों के लिए। बेटी, वो तुमसे बहुत जलता है कि कहीं कोई गरीब चिड़िया उससे आगे ना निकल जाए। तुम सब भूलकर सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर ध्यान दो, देखना एक दिन तुम बहुत बड़ी डॉक्टर बनोगी। और वैसे भी हम भी यही चाहते हैं कि तुम पढ़ लिख कर एक अच्छी डॉक्टर बन जाओ, ताकि हमारे जंगल के पक्षियों को दूसरे जंगल न जाना पड़े।
हाँ माँ, तुम एकदम ठीक कहती हो। मैं तो बस उस सोनू चिड़े की बातों में आ रही थी। मैं तो अब डॉक्टर बनकर रहूंगी।
बस अब मीनू चिड़िया किसी की बात नहीं सुनती और अपनी पढ़ाई पर ध्यान देती है। कुछ ही सालों के बाद मीनू चिड़िया कठिन मेहनत करके एक अच्छी डॉक्टर बन जाती है।
माँ ये देखो कितने सारे पैसे हैं हमारे पास। बाप रे बाप, इतने सारे पैसे तो मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखे। वाह भाई मेरी बेटी, इतने सारे पैसे लाई हो तुम। माँ बाबा, ये पैसे मैंने बहुत मेहनत से कमाए हैं, परंतु अब मैं इन पैसों से जंगल में एक बड़ा सा हॉस्पिटल खोलूंगी और अपने ही जंगल के पक्षियों का इलाज करूंगी। अब जंगल के किसी भी पक्षी को अपना इलाज करवाने दूसरे जंगल नहीं जाना पड़ेगा।
बस अब कुछ ही महीनों के बाद मीनू चिड़िया जंगल में अपना एक हॉस्पिटल खोल लेती है और पक्षियों का इलाज करना शुरू कर देती है। धीरे धीरे मीनू चिड़िया अब काफ़ी ज़्यादा अमीर हो जाती है और मीनू चिड़िया अपना एक बहुत ही शानदार सा घर भी खरीद लेती है।
माँ बाबा, मैंने कहा था ना कि मैं एक दिन आप दोनों के सपने जरूर पूरे करूंगी। बस देख लें, अब हमारे पास सब कुछ है।
कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। एक दिन हॉस्पिटल में सोनू चिड़ा काफ़ी ज़ख्मी हालत में आता है।
हाय रे, ये तो वही सोनू चिड़ा है। इसकी ये हालत किसने की? मुझे फौरन इसका इलाज करना होगा।
कुछ देर के बाद सोनू चिड़े को होश आ जाता है और सोनू चिड़ा मीनू चिड़िया को डॉक्टर बना देख काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है।
मीनू चिड़िया, तुम ठीक कहती थी कि मैं एक दिन बहुत पछताऊंगा। मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, मुझे मेरे घमंड की सजा मिल गई। मैंने तुम्हें ठुकरा कर एक बहुत ही अमीर चिड़िया से शादी कर ली थी, परंतु वे चिड़िया तो बहुत लालची थी। उसे मेरा घर बहुत पसंद था और आज उसने मुझ पर हमला कर दिया और अपने भाई से मेरा घर और मेरी सारी जायदाद पर कब्जा कर लिया उसने। उस चिड़िया का भाई बहुत खतरनाक है। अब मेरे पास कुछ नहीं बचा, मैं बहुत ज्यादा गरीब हो गया हूँ। सोनू चिड़ी, तुमने बहुत चाहा कि मैं कभी भी अमीर न बन सकूं, परंतु मैंने तो कभी भी तुम्हारे बारे में बुरा नहीं सोचा। देख लो, आज तुम्हें तुम्हारे घमंड की सजा मिल रही है। मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो, मैं आगे से कभी भी घमंड नहीं करूंगा, परंतु अब तो मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। अब मेरे पास कोई नौकरी भी नहीं। अब मैं अपने घर का खर्च कैसे चलाऊंगा? सोनू चिड़े, तुम परेशान मत हो, मेरा हॉस्पिटल बहुत बड़ा है। मेरे हॉस्पिटल में तुम नौकरी कर सकते हो आराम से।
इस तरह सोनू चिड़े को अपने घमंड की सज़ा मिल जाती है और अब सोनू चिड़ा बिल्कुल ठीक हो जाता है। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि सोनू चिड़े का रिश्ता मीनू चिड़िया के पास कौन सा पक्षी लेकर आया था? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहता है।